नमस्कार दोस्तो, स्वागत आप सभी का आज के इस नए व्लॉग में दोस्तो आज हम लोग पहुँचे हैं कोलकाता के जोडा बगान और जोडा बगान में हम लोग उस जगह पे खड़े हैं जहां पे मिथून सरका बस्पन बीता है और यहां पे मिथून सर का वो वाला घर भी है जहां पे वो अपने family के साथ रहते थे तो आज के इस vlog में हम आप लोगों को दिखाएंगे मिथून चक्रवर्ती का घर तो चलिए हमारे साथ इस vlog में आप लोग बने रहेंगे तो दोस्तों आप मेरे सामने देख रहे हैं यह गली यह गली जो है इस गली का नाम है माथूर सेन लेन और इसी गली में तकरीबन सो मीटर अंदर जाके वो बाला घर है जहां पे मिथून सर रहते थे और जहां पे उनका परिवार रहता था और यह सामने में एक चाई दुकान है इस चाई दुकान से मिथून सर की बचपन की कापी सारी यादे जुरी हुए है क्योंकि श्ट्रगल के दिनों में मिथून सर यही पर चाई प्या करते थे और उनके श्ट्रगल के दिनों की कहानी यह है कि उनके पास पैसे तक नहीं हो भार में भी चाई पीके लिए उंकल जी कितना पुराना दुकान एक सो बर्स पुराना दुकान आई है पीछे हम लोगों को चाई दुकान पे एक अंकल जी मिले जिनोंने बताया कि जब वो छोटे थे तो उनको केतली दिया जाता था और वो आसपास चाई पहुंचाया करते थे और उन्हें साम में उसके लिए 25 पैसे दिये जाते थे जी हाँ आप समझ सकते हैं कि किस गड़ी भी से निकल कर उन्होंने अपना या नाम बनाया है तो चलिए अब यहां से हम लोग चलेंगे उस वाले घड़ पे जहां पर मिथून सर का बच्पन बीता है और जहां पर वो रहते थे तो हम लोग उस चाही दुकान से निकल गए और यह जो सामने गली है यही माथूर सेन गार्डेन लेन है और यह सामने में जोड़ा बगन पुलिस स्टेशन है देख सकते हैं आप लो यह गली इधर मुर रही है इनी गलियों में वो खेल के बड़े हुए तो चलिए हम लोग बस पहुंचने ही वाले हैं उनके उस वाले घर पे जहांसे उनका बच्पन जुड़ा हुआ है इस गली से होते हुए अभी हम लोग पहुंच चुके हैं मितून सर के चयाइल्धूड घर पर आप मेरे सामने यह घर देख रहे हैं यह घर लगबक एक सौ साल पुराना है जी हां एक सौ साल पुराना घर है यह और इस घर का नाम है कमला विला 20 सी यह जो घर है यह जो मिठोन सर से आप मिले हैς हमको दू आई होटेल में मिला था यहां टल में मिला यहां तो वह बच्पन ये फ्यून ने बात में यह खरिदा है कितने साल हो गया आपको यह घर करीदे हुए तो आप देख सकते यही वह घर है अब तो सायद वह कभी एक तीस साल से यहां नहीं आया होंगे यह आया है देखने या फिर घूमने भी आया था बीज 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 में यहां का महला का जो दुर्गा पूजा था दुर्गा पूजा होता है महला में दुयर पॉली उसमें कभी-कभी आता थे तो उसके साथ मैडम भी एक बार आया थे म Jessica लटका लोग को चोटा लग कर लटका को मैड़का उन ब्ही एक second के यह काये कि अनका बच्पन यहींद बीता है तो उनका बहुत सारा याद होगा बच्पन का जो जुद्वा में जोह को भी बहुत सारा याद है मोगो को महलं का दा zit आपना यह जो बनाया है महर बनाया जो वार्ड में पुरी दुनिया में उनको पचेंत हैं यह में हम लोग को लिए गरब के बाद है हमारा मेटून का हमारा एरिया का महला का हम पर्तना करते कि यह दाधा फिन एक बर्दूबार यह महला में हम लोग से मिले कुशियों के और हम लोग जैसे सुने थे कि दाधा जो थे वह काफी गड़ीब मतलब फैम्ली से बिलॉंस करते है इसा है नॉर्मल जैसे हम लोग होते हैं लेकिन बाबुजी तो नंगरी करते ही थे तो बढ़ाही भी करते था अच्छा अच्छा क्वाश् इसे कि उनका परहाई लखाई को जहीं से हो रहा है अच्छा जैसे कि स्कॉटिस में पढ़ते थे तो उनका लगा कब तक परहाई आँ हुआ होगा कि उतना सालफाल हमको मालूम नहीं है उतना उन से डाइरेक्ट बात से हुआ था दूबर होटेल में हैसे जान पाचान इंटरेस में उनका भाइबाती जहाए सब मासी के लड़का लोग है सुमना ता राजा वह दोनों आते थे अभी उलोग भी चलागे लिया से अब लोग भ मिथुन चक्रवर्ति का घर कोलकाता में उमीद करूँगा कि यह वाला व्लोग आप लोगों को पसंद आया होगा पसंद आया तो इस व्लोग को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब खड़िएगा मिलूँगा बहुत जल्द इसी तरह के अगली वीडियो में तब तक जाहिन वन दे मातरम